चुनाव है और एक तरफ गटबंदन, कॉंग्रेस पार्टी, RGD और इंडिया गटबंदन और दूसरी तरफ RSS, BJP और हिंदुस्तान के 3-4 अरब पती, देखिए ये जो चुनाव है, ये संविधान को बचाने का चुनाव है RSS के लोग, BJP के लोग संविधान को खतम करने की कोशिश कर रहे हैं, लोकतंत्र को खतम करने की कोशिश कर रहे हैं और इंडिया गटबंदन लोकतंत्र को और संविधान को बचाने की कोशिश कर रहा है आज तक हिंदुस्तान के गरीब लोगों को जो मिला है तलेतों को पिछड़ों को अदिवासियों को जो मिला है वो सहमिधान से मिला है अगर सहमिधान कटम हो जाएगा तो जो भी प्रगति हुई है गरीमों के लिए जो भी किया गया है वो सब बंद हो जाएगा मैं आपको दो तीन उधारन देना चाहता हूँ दो तीन आकड़े देना चाहता हूँ आज हिंदुस्तान में 22 ऐसे लोग हैं जिनके पास उतना ही दन है जितना सत्तर करोड हिंदुस्तानियों के पास है आप सोचिए एक तरफ 22 लोग दूसरी तरफ सत्तर करोड लोग हिंदुस्तान नरेंद्र मोदी के हिंदुस्तान में सत्तर करोड लोग हिंदुस्तान में ऐसे हैं जिनकी आमदनी सो रुपए से कम है एक तरफ अंबानी अदानी देश का पूरगपूरा धन उनको दिया जाता है और दूसरी तरफ देश के गरीब लोग किसान मजदूर छोटे वियापार और ये दस साल से नरेंद्र मोधी जी कर रहे है करे आका ध्यान इधर ले जैंगे और जब्रफ इदर उदर देखोगे नरेंद्र मोधी हिंदुस्तान का धन वही पाँछ दस पंदाना लोगों को पक्राते जाते है नाम आपने सुने है अदानी अंबानी अधानी जी को देखिए हिंदुस्तान के सब एरपॉर्ट सब पॉर्ट पावर विजली खदाने सोलर पावर विंड पावर डिफेंस सारा का सारा नरेंद्र मोधी जी ने अधानी जी को पकड़ा दिया है तो अब सवाल उठता है हमारा घटबंदन क्या करने जा रहा है देखिए यह जो बीजेपी के लोग बोल रहे हैं कि इतनी सीटे आएंगे उतनी सीटे आएंगी मैं सीधा बता देता हूं आपको इनको 150 से जादा नहीं मिलने वाली है यह जो भी कहना चाहें कहलो 150 से एक जादा नहीं आने वाली है अब हमारा घटबंदन क्या करेगा मैं आपको सीधा बता देता हूं देखिए नरेंद्र मोदी जी ने 22-25 लोगों का 16 लाग करोड रुप्या कर्जा माग किया है 16 लाग करोड रुप्या मतलब जितना हमने किसानों का कर्जा माफ किया था जितना हमने किसानों का कर्जा माफ किया अगर आप उसको 25 बार माफ करो उतना पैसा नरेंद्र मोधी जी ने हिंदुस्तान के 4-5-10 उद्योग पतियों को दिया है करदा माफ करके 25 साल का मन्रेगा का पैसा उनका माफ हुआ है तो अब गटबंदन ने निन्ने ले लिया है जितना पैसा नरेंद्र मोधी ने अरब पतियों को दिया उतना ही पैसा इंडिया गटबंदन, कॉंग्रेस पार्टी गरीबों को देने जा रही है हमारी पहली योजना, महालक्ष्मी योजना हिंदुस्तान के सारे के सारे गरीब परिवारों की लिस्ट निकालेंगे हर परिवार में से एक महिला चुरी जाएगी और उस महिला के बैंक अकाउंट में सीधा कॉंग्रेस पार्टी साल का एक लाक रुपया महिना का 8500 रुपय डाल देगी खटा-कट, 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 हर महिने 8500 रुपय पैसा महिला के बैंक अकाउंट में जाएगा मगर परिवार के लिए उसका परयोग होगा दूसरी बात नरेंद्र मोदी जी ने हिंदूस्तान को बेरोजगारी का सेंटर बना रखता है जहां भी आप देखो किसी भी युवाज पूछो क्या करते हो कहते हैं कुछ नहीं करते साथ आठ घंटे इंस्टाग्राइम फेस्बूक पर बेठे रहते हैं क्यूं? क्यूकि नरेंद्र मोदी जी ने देश में बेरोजगारी पहला दी है सब जगे जो लोग रोजगार देते थे उनको नोट बंदी और गलत जी एस्टी से नरेंद्र मोदी जी ने खतम कर दिया नतीजा यह है कि आज हिंदुस्तान में रोजगार पैदा नहीं हो सकता अब जो अमीर घर के बेटे होते हैं रोजगार के मार्केट में गुजने के लिए उनका तरीका होता है उनको एक साल की अप्रेंटिशिप मिलती है टेंप्रारी नौकरी मिलती है उनकी ट्रेनिंग होती है और उनको पैसा मिलता है मगर ये सुविदा हिंदुस्तान के बेरोजगार युवाओं को नहीं मिलती अप्रेंटिशिप अरब पती के बेटे कर सकते हैं बड़े बड़े अमीर लोगों के बेटे कर सकते हैं मगर हमारा जो युवा है बेरोजगार युवा है वो नहीं कर सकता तो हमारी दूसरी योजना जिसको हमने पहली नौकरी पक्की कहा है अब पहली नौकरी पक्की का मतलब बता देता हूं हिंदुस्तान के सारे के सारे ग्रैजुएट्स डिप्लोमा होल्डर्स सारे के सारों को हमें कधिकार देने जा रहे हैं अप्रेंटिशिप का अधिकार ताली बजाओ थोड़ो और अभी मैं आपको समझाओंगा फिर देखना अप्रेंटिशिप का अधिकार मतलब हिंदुस्तान के हर युवा को पहली नौकरी का अधिकार हमारी अगली सरकार देने जा रही है जैसे मनरेगा में रोजगार का अधिकार दिया वैसे ही हम ग्रैजुएट को पहली नौकरी का अधिकार देंगे पहली नौकरी का अधिकार का मतलब हिंदुस्तान के सारे के सारे graduate holder, diploma holder उन सब को एक साल के लिए apprenticeship मिलेगी एक लाख रुपे साल का 8500 रुपे महीने का खटा-खट, खटा-खट, खटा-खट उनके पहें काउंट में जाएगा उनकी training होगी और अगर पहले साल उन्हेंने अच्छा काम किया तो उनको permanent नौकरी मिलेगी यह जो apprenticeship वाली नौकरिया होंगी यह private sector में होंगी, public sector units में होंगी, सरकार में होंगी तो करोनो युवाव को training मिलेगी, हिंदुस्तान को एक workforce मिलेगी और हमारे युवाव हैं जो आज सडकों पर घूम रहे हैं, इंस्टाग्राम, फेस्बुक देख रहे हैं, उनके बैंक अकाउंट में साल का एक लाग रुपया, 8500 रुपया महीने का ठका ठका ठक, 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 ठक हमारी सडकार डालेगी आपने देखा होगा, किसान नरेंद्र मोधी के खिलाफ खड़े हैं, वो गलत कानून लाए, किसानों के खिलाफ काले कानून लाए, किसान खड़े हुए, इंडिया गटबंदन वाली पार्टी खड़ी हुई, और नरेंद्र मोधी को वो कानून रद करने पड़े, अब हम क किसानों को जो गैरेंटी दे रहे हैं सबसे पहले अगर नरेंद्र मोदी अरब पतियों का कर्जा माफ कर सकता है तो कॉंग्रेस पार्टी किसानों का कर्जा माफ करने जा रही है इंडिया गडबंधन कॉंग्रेस के साथ कर्जा माफ करने जा रहा है और दूसरा बाकी लोगों को अपने प्रोडक्स के लिए सही दाम मिलता है बड़ी-बड़ी कंपनिया मार्केट में जो भी बेचती है उन्हें सही दाम मिलता है किसान को सही दाम नहीं मिलता किसान सिर्फ minimum support price अपने अनाज के लिए धान के लिए सही दाम मांग रहा है हम हिंदुस्तान के किसान को guaranteed कानूनी minimum support price देने जा रहे हैं उसको अपने धान के लिए शुगरकेन के लिए market rate minimum support price मिलेगी सही दाम उसको मिलने जा रहा है और आखरी बात आपसे कहना चाहता हूँ, नरेंद्र मोदी ने सेना के खिलाफ, हिंदुस्तान के खिलाफ, अगनीवीर योजना लागू की है, ये योजना हिंदुस्तान के किसी युवा को नहीं अच्ची लगती, जैसे हमारी इंडिया गटबंदन की सरकार आएगी, ये शाहीद का दड़शा सबको मिले, पंशन सबको मिले, कैंटीन सबको मिले, दो अलग अलग तरीके के जबान नहीं चाहिए, हमें, इसलिए अगनीवीर योजना को उठा के फेक देंगे, जैसे पहले होता था वैसे करेंगे, इन्होंने पांच अलग तरीके की GST बना रखी है ये GST को हम बदलेंगे एक टैक्स होगा कम से कम टैक्स होगा और आकरी बात हमारे जो मन्रेगा का काम करते हैं आश्या आंगनवारी का काम करते हैं रहे हैं सिधा मैं आपको बता देता हूँ जो आश्या और आंगनवारी का काम करक्र रहे हैं उनकी जो आमदरी झाल करने जा रहे हैं और जो minimum wage हें इंदुस्तान में ँसको हम 400 रुपाय कम से कम 400 रुपाय का का मनाने जा रहे हैं मन्रेगा मस्तूरों को 400 रुपए मिलने जा रहा है अब आप हमारे जो 5 कैंडिडेट्स हैं अजीज शर्मा जी तारिक अन्वर साहब विमा भारती जी जावेद साहब और जैप्रकाश यादव जी का पूरा समर्तन कीजिए बारी बहुमत से इनको जुताइए और इंडिया ग जी राजेश मिस्रा जी परवीन सिंकुष्वाह जी अमितानन जी तरुन पास्वान जी बंटी चौधरी जी तुरूपति नाज जी हमारे भाई पास्वान जी आप तमाम साक्यों से निवेदन है एक बार जोरदार तालियों के साथ आपकी दोड़ों हाथें उपर उठी हो चाहिए जोरदार तालियों के साथ स्वागत करते रहें साथ आपका सिरोग इंतमाब और जो हमारे परतियाश है उनको निस्ची तोर पर मिलना चाहिए आशरवाद इजी कॉन ग्रूप भरोसी का दूसरा नाम हम सिर्फ घर नहीं खुशिया भी बनाते हैं आशरवाद रोस वैली जिसमें हैं प्रीमियम फ्लैट्स विट आल मॉडर्न अमैनिटीज पटना में लेना चाहते हैं अपने सपनों का आशियाना तो कीजिए हमारे नं बरू पर संपर